लेबलान के इस बुल्ला लड़ाकों ने इसराइल के किरियाद शमोना शहर को 70 रॉकेट धमाके से दहला दिया है सीरिया बॉर्डर पर भी इसराइल को खत्रे के सिगनल मिले हैं अब इसराइल को डर है कि कहीं चौते फ्रंट ना खुल जाएं लेकिन बड़ी खबर हमाज शीप सिन्वार की सुरंग से आई है जो बहुत चौकाने वाली है 65 रॉकेट से दहल गया इसराइल किरियाद में आईडिय फाइट पॉर्टर पर हमला नसरल्ला के कक्यूशा ने मचाया कोहराम सिन्वार के टनल वॉर्यर आक्टिव सिन्वार ने दिखाया नरक शाफ एक घंटे के बीतर 65 रॉकेट धमाके इसराइल का किरियाद शमोना धुआ धुआ हो गया धमाके इस गुला फाइटर्स ने किये रिशाने पर इसराइल का बेस था कत्यूशा रॉकेट की प्रहार से इस गुला ने आईडियप के सेनने ठिकाने को तभा करने का एनान किया है वह इसराइल ने दावा किया है कि इस गुला के रॉकेट अटैक को मजबूती से जवाब दिया गया है ज्यादा तर रॉकेट को हवा में ही तभा कर इसराइल ने आग बुजाने का मिशन भी शुरू कर दिया है इस बुल्ला लडाकों के दागे गए रॉकेट रहाईशी बस्कियों में भी भते हैं हालकि किसी भी तरह के जानी या माली नुक्सान की खबर अभी तक नहीं आई है मगर इसराइल का क्रोग लिवनान फ्रंट की जगा घजा में दिखने लगा है घजा में जलते रॉकेट की आंदी थमने का नाम नहीं ले रही बारूदी गुबार से ढकी घजा सिटी रह रहकर आग की लप्तों में घिरती है चीख पुकार मचती है और पिर इमारत काला खंडर बनती है जमीन पर टैंक के गोले जलजला ला रहे है आसमान से बरस रही मिसाईले मौत बाट रही है हमास लडा के आमने सामने के युद में कहीं टिक नहीं पा रहे मगर जो जुद हो रहा है दिखाई दे रहा है ये जंग उतनी भण नहीं असल लडाई जमीन के नीचे शुरू हो चुकी है सुरंग में बैठे हमास के खुंखार पल्टन भीशन पलटवार कर रही है अपने बिलों से निकल कर हमास के स्लीपर सोलजर कैसे कोहराम बचा रहे हैं उसकी बस एक जलक देखिए सुरंग से दबेपाउं निकलते हैं हमास के बम स्कॉर्ट इसराइल की फोर्ट को करीब जाकर दहलाते हैं सिंवार के आत्म घाती हमलावर इस घातक और विद्वनसक हमले का तोड अब तक नेतन याहू कि सेना तलाश नहीं पाई है हमास के अकेले सुरंग वारियर्स के मुकाबला करने के लिए इसराइल को कितनी ताकत लगानी पड़ लही है उसका सबूत ये वीडियो है इसराइल फोर्स से घिरा हमास का लवा का पत्थरों से बनी इमारत में शरन लेकर बैठा था उसे घेडने के लिए एक दरजन से ज्यादा आईडियफ सोल्जर्स ने फाइरिंग की वेस बैंक के हिब्रॉन में ये भिड़न कैमरे में कैप्चर हो रही थी कैई घंटों तक चले शूट आउट में आखिरकार आईडियफ काम्याब रही लेकिन एक अकेले हमास के लड़ाके ने दरजनों जवानों को जोरदा अटक कर दी इसी तरह उत्तरी घजा में इसराइल के हमले में 6 लोगों की मौत का दावा किया गया है जबकि हमास को कोई भी नुकसान नहीं हुआ है शेक जाइड टावर्स इलाके में हुई भीशन लड़ाई में आईडियफ के कैई जवानों को जखमी कर हमास फाइटर्स सुरंग में जाकर आराम से छिप गए टनल बैटल में हमास इसराइल फोर्स पर भारी पड़ रहा है इसकी वज़ा सुरंग में मिल रही इरान और हिजबुला का फुल बैक अप है इसराइल के पूर कैबिनेट मंत्री और सैनने प्रमुक बैनी गैंट्स ने तो नेतनियाहू को ये वार्निंग भी दी है कि सुरंग में बैथे सिन्वार कसफाया लगभग ना मुमकिन है अगर नितनियाहू सही युद्र रनिंदी नही बना पार है तो हुने सरिंडर कर देना चाहिए प्रमुक बैन नितनियाहू को नितनियाहू को अप है हम येश लो सफेक शिन्वार ये खुसाल शनागिया लगभग नितनियाहू को अप्रेशन इतना लंबा क्यों किस्ता जा रहा है क्या है अंडर ग्राउंड घजा की हकीकाट इसराइली हमलों से बचने के लिए हमास ने पूरे घजा शहर में सुरंगों का ऐसा जाल बिचाया है कि दुश्मन उनका ज्यादा कुछ बिगाड नहीं पाते हैं हमास के इस नेटवर्क को घजा मेट्रो या अंडर ग्राउंड घजा भी कहा जाता है एक वक्त इसराइली एक्सपर्ट्स ने यह अनुमान लगाया था कि पूरे घजा में सता से 15 फीट से लेकर 200 फीट नीचे तक करीब 300 मील लंबी सुरंगे है हाला कि या आंकलन उस वक्त गलत निकला जब आईडिय अपने 1500 से ज्यादा टनल शेफ्ट को खोज निकाला हमास के इसी अंधेरी दुनिया में इसराइल के नागरिकों को बंदक बना कर रखा गया है एक एक कर हमास लड़ा के बंदकों को मारते जा रहे हैं जिससे इसराइल में भारी बकेड़ा मचा हुआ है हाल ही में च्छै बंदफू की मौत के बाद से प्राइम मिनिस्टर नेतन्याहू की मुश्किलें बढ़ गई है देश भर में जारी विरोध प्रदर्शन से नेतन्याहू जहां बैकफुक पर है वहीं सिनवार अपनी सुरंग से निकल कर नए हमले की प्लानिंग कर रहा है सिनवार ने सभी सुरंगों के दरवाजों को धमाके का ट्रगर बना दिया है हमास का अंडरग्राउंन नेटवर्क एक अरप डॉलर से ज्यादा खर्च करके अपग्रेड किया गया है सुरंग के एंट्री पॉइंट को ऐसे बनाया गया है कि बाहर से छूते ही जोरदार दमाके होने लगते है GPS सिस्टम और रोबोट से आपरेट होने वाला ये सिस्टम मिसाइल हमले को भी नाकाम कर देता है हमास की सभी सुरंगे घाजा पट्टी की गनी अबादी वाले शहरी इलाकों में बनाई गई है यहां अमनागरिक और रहतिहासिक स्थल है हमास की रणनीती भी इलाके पर कब्जा करने या हमलावर को हराने की नहीं है सिन्वाद की स्ट्राटीजी कम से कम वक्त में ज्यादा से ज्यादा नुकसान पहुंचाने की है जिसके लिए वो इसराइली सेनाओ की पकड़ से खुद को दूर रखने के लिए अपना भेश बदल कर खुले आम घूंता भी देखा गया है बहिनाओं के कपड़े में घजा की गल्यों में घूंचुके सिन्वाद की आईडियफ सूल्जर्स पहचान भी नहीं पाये थे इसराइल के लिए हमास की सुरंग जाल को भीटपाना आसान नहीं है आईडियफ की गहरी सुरंगों और बंकरों को बरबाद करने के लिए खास طरह से वी स्पोर्ट करने की जरूरत पड़ती है इस तरह की लडाई में सबसे बड़ी चुनोती सुरंगों को खोजने में लगती है और फिर उसे तबहा करने में लगती है जिसमें अच्छा खासा वक्त लगता है इसी फासले को हमास रड़ा के अपने हफ में इस्तिमाल करते है वार्जोन में हमास चीफ सिन्वार भले ही रॉब जमा रहा है लेकिन अमेरिका ने सिन्वार को उल्टा टांगने का एक्शन ले लिया है अमेरिका ने आजिर्यार पर 7 अक्टूबर को हमास की वोर से किये गए नरसंगार के आरोपों की गोशना की है इस्राईल में 7 अक्टूबर 2023 कुवए नरसंगार के केस में हमास चीफ यहिया सिन्वार, पूर्व हमास चीफ इसमाईल हानिय, मारवा ईसा, खालिद मशाल, मुहम्मद अलमसरी और अली बराका के खिलाफ आपरादी कारूप तै कर दिये गए हैं सिन्वार के खिलाफ न्यू यॉक की अदालत में सक्त फैसला सुनाए गया है Today, the Justice Department unsealed charges against Yahya Senwar and other senior leaders of Hamas for financing and directing a decades-long campaign to murder American citizens and endanger the security of the United States. As outlined in our complaint, those defendants, armed with weapons, political support and funding from the government of Iran and support from Hezbollah, have led Hamas's efforts to destroy the state of Israel and murder civilians in support of that aim. America में Hamas की टॉप लीडर्शिप पर कानूनी हंटर चलानी की तैयारी है लेकिन सूपर पावर, Hamas कमांडों तक कभी पहुँच पाएगा भी पिलाल इसके कोई आसान नहीं दिख रहे है एरान के समर्थन से हमास पिर से ताकतवर बन चुका है एरानी हत्यारों से हमास के लड़ाके तुलकरम और वेजब बैंक में आईडियेफ कोच छका रहे है रफा फरंट पर हिजबुल्ला के फुल सपोर्ट ने भी हमास लड़ाकों में नई जान फूद दी है आईडियेफ को सबसे बड़ा खत्रा फिलहाल लेबनान फ्रंट पर है जहां असरल्ला ब्रिगेड भेंकर पलटवाज शुरू कर चुकी है अपने टॉप कमांडरों के खादमे से बौक लाए हिजबुल्ला फाइटर इसराइल में खुशकर बड़े हमले की प्लानिंग में है फूफिया रिपोर्ट्स में दावा तो यहां तक किया गया है कि हिजबुल्ला फाइटर गाजा की सुरंग में बेस बना कर हमास के साथ जॉइन्ट अटाइक को अन्जाम दे सकते है इसका पता सीरिया बॉर्डर पर गुलान हाइट्स बेस पर हुई एक घुसपैट से चला है यहां आइडियेफ ने बॉर्डर पर घुसपैट कर रहे एक संदिक्त का खात्मा किया है इसराइल की बाड़ के करीब कई दिनों से काफी हलचल देखी जा रही है आइडियेफ की वार्णिंग के बाड़ जब एक संदिक्त ने बाड़ पार करने की कोशिश की तो उसे धेर कर दिया गया इससे साफ हो गया है कि इसराइल को अब सीरिया फ्रंट पर भी ऐलर्ट मोड में रहना होगा सीरिया रूट का इस्तिमाल हिजबुला या फिर कोई भी मिलिशिया गुट आसानी से करके इसराइल को दहला सकता है